Hello everyone, welcome to Quant Study. आज हम MACHINE INPUT-OUTPUT का फोर्थ लेक्चर कर रहे हैं। मैंने ऑलरेडी आपको तीन लेक्चर्स करवाए हैं जिसमें मैंने बेसिक से लेकर अलग-अलग टाइप्स जो MACHINE INPUT-OUTPUT की आ सकती हैं आपके एग्ज़ाम में, मैंने वो सब डिस्कस करी हैं। अगर आपको कोई भी पढ़नी हो टाइप तो आप प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। इनफैक्ट मैंने इससे पहले साइलॉगिज्म भी ख़त्म करवा दिया है। अगर आप में से किसी को भी साइलॉगिज्म का कोई टॉपिक पढ़ना है तो आप वो भी जाकर देख सकते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप हमारे यूट्यूब चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको अपडेट मिलती रहे कि कौन सी न्यू वीडियो हमारे चैनल पर लाइव हो गई हुई है। ओके, एंड ये जो हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स हैं आप इन्हें भी जाकर, अ, ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि रेगुलरली INSTAGRAM पर आपको पता चलता रहता है कि न्यू वीडियो कौन सी आई है। एंड इनफैक्ट कोई भी अगर आपका कोई भी डाउट है तो हम सब टीचर्स जो हैं आपके डाउट्स को यहाँ पर क्लियर करते हैं। और अगर आप कोई डाउट कमेंट में भी लिख देते हैं अपना वीडियो से related and in fact any other query, तो वी ट्राई कि आपकी क्वेरी सॉल्व हो जाए, राइट। ये देखिए मैं आपको साइलॉगिज्म और ये सब टॉपिक्स पढ़ा रही हूँ। साइलॉगिज्म मैंने पढ़ा दिया है, इनपुट आउटपुट का आज लास्ट लेक्चर है, सो ये भी ऑलमोस्ट ख़त्म ही हो गया हुआ है, राइट। सो लेट्स स्टार्ट। देखिए पहले मैं आपको ये बता देती हूँ कि यहाँ पे अगर आप हमारे चैनल पे जाएंगे तो आपको ये जो, जो प्लेलिस्ट हैं GOMINI मैम की और मेरी, ये आपको इस प्लेलिस्ट वाले ऑप्शन से मिलेंगी जब आप चैनल को सर्च करेंगे तो। तो GOMINI मैम की वीडियोस भी आप देख सकते हैं, उनका सिलेबस भी रीजनिंग का अलग है, वो भी आपको रीजनिंग का ही पार्ट पढ़ा रही हैं। और अगर मेरे सिलेबस में से अगर आपको कुछ देखना है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। लाइकवाइज आपको मैथ्स की भी तीन प्लेलिस्ट अवेलेबल हैं, ठीक है। SAMBHAV सर आपको डीआई करा रहे हैं, NITIN सर आपको अर्थमेटिक करा रहे हैं और VISHAL सर आपको स्पीड मैथ्स करा रहे हैं। तो आप इनकी भी प्लेलिस्ट जाकर चेक कर लीजिएगा। ऑलराइट, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए आज एक नया क्वेश्चन है और एक नई टाइप है। आप लोगों को देखकर लग रहा होगा कि अरे ये क्या हो गया, इस बार ये तो कुछ अलग ही टाइप का क्वेश्चन आया हुआ है। क्योंकि मैंने जब भी आपको इनपुट आउटपुट समझाया है, मैंने आपको एक ही चीज़ बोली है कि जब भी इसका लॉजिक चेक करना है तो आपको लास्ट स्टेप देखना है, बट लास्ट स्टेप और फर्स्ट स्टेप तो मैच ही नहीं कर रहे हैं।
राइट। ना नंबर्स मैच कर रहे हैं ना अल्फ़ाबेट्स मैच कर रहे हैं। तो फिर हमें कैसे पता चलेगा कि इसमें क्या लॉजिक लगा है? देखिए मैं इसकी आपको एक सिंपल सी ट्रिक बताती हूँ, ठीक है। आप देखिए, आ, ये देखिए, जैसे यहाँ पर आप स्टेप वन में अगर आप जाएंगे तो एक नंबर, एक जो अल्फ़ाबेट है वो कोई गायब हो गया है। देखिए हॉट अवेलेबल है, राइट, फ्लाई अवेलेबल है, कैट अवेलेबल है, तो क्या गायब हुआ है? एयर, एयर गायब हो गया। और एयर क्या बन गया हमारा? एयर हमारा बन गया है जेड आर और आई। अब ये क्या नया चीज़ आ गई है कि हमारा पूरा ही वर्ड उठकर कुछ और बन गया है ना। और अगर आप देखें तो जो हमारा नंबर है उसमें भी चेंज आई है। ये जो हमारा फिफ्टीन है वो फिफ्टी टू बन गया है, है ना। ये हमारा फिफ्टी टू बन गया है क्योंकि बाकी नंबर्स जो हैं सेवेंटी नाइन, थर्टी एट और नाइन्टी एट ये एग्जैक्टली सेम यहाँ पर हैं। दैट मीन्स कि इस इनपुट आउटपुट में एक चीज़ जो हमें नोटिस हुई है स्टेप वाइज नीचे जाते जाते, वो ये है कि ये सबसे स्मॉलेस्ट अल्फ़ाबेट को और सबसे स्मॉलेस्ट नंबर को उठाकर कुछ लॉजिक लगा रहे हैं और अपना स्टेप बना रहे हैं, राइट। क्योंकि देखिए नेक्स्ट स्टेप में अगर आप जाएंगे तो एयर तो गायब हो गया, अब उसके बाद नेक्स्ट क्या गायब हो गया, ए के बाद आता है सी, तो यहाँ पर सी वाला कैट अवेलेबल ही नहीं है, नहीं है। अगर यहाँ से भी देखें तो ये हमारा नंबर कौन सा गायब हो गया, हम्म नंबर हमारा गायब हो गया है थर्टी एट और वो बन गया है एट्टी फोर। तो दैट मीन्स कि हमें ये तो पता चल गया है कि हमें क्या ढूंढना है। अब देख लेते हैं कि इसको ढूंढना कैसे है, कैसे पता चलेगा कि क्या लॉजिक है। तो देखिए, ये देखिए, ये था इस क्वेश्चन में लॉजिक। क्या हो रहा है, जैसे अभी हमने एयर में देखा ए, आई और आर बन रहा है जेड, आर और आई, ठीक है। तो इस टेबल को, ये टेबल क्या होता है कि आपकी जो रिवर्स में अल्फ़ाबेट्स हैं वो इन सीक्वेंस चलते हैं आपके सीरीज़ के अल्फ़ाबेट्स में। जैसे हमारा ए जो है हमने उसको जेड से रिप्लेस कर दिया है। आई के देखिए ये रहा आपका आई, मैं कलर चेंज कर लेती हूँ, ये रहा आपका आई, तो आई किससे चेंज हो गया आपका आर से, है ना। आई आपका आर से चेंज हो गया है जो टेबल में ऑलरेडी दिख रहा है। और यहाँ पर आप देखिए तो आर आपका आई से रिप्लेस हो गया है। तो हमें अल्फ़ाबेट का लॉजिक तो समझ में आ गया। देखिए अगर जो पहली बार इस वीडियो को देख रहा है, अगर उसने मशीन INPUT-OUTPUT मेरे बाकी नहीं पढ़े हुए हैं तो ऑफ कोर्स उन्हें बहुत मुश्किल लगने वाला है ये क्वेश्चन। तो मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगी कि जाके आप पुरानी वीडियोस पहले देख लीजिए, क्योंकि मैं पर वीडियो अपना लेवल अप करती हूँ ताकि एग्ज़ाम में किसी भी टाइप का क्वेश्चन आए आप लोग उसे सॉल्व कर पाएँ, राइट। सो ये हो गया हमारा वो जो हमारा अल्फ़ाबेट्स थे उनका क्या लॉजिक लग रहा है। अब हम लोग नंबर का भी देख लेते हैं। नंबर का देखिए, नंबर में हमारे पास 15 था और वो बन गया है 52, राइट। हमारे पास 38 था, वो बन गया, वन सेकेंड, हमारे पास 38 था, वो बन गया है 84। आपको कुछ लॉजिक समझ में आ रहा है? लॉजिक क्या लग रहा है यहाँ पे कि ये पहले तो नंबर की पोजीशंस को एक्सचेंज कर रहा है और उसके बाद जो यूनिट प्लेस पर है उसमें 1 ऐड कर रहा है, ठीक है, समझ में आया? देखिए ये सबके साथ यही होएगा। देखिए मैं आपको बता देती हूँ, अगर आप स्टेप थर्ड का नंबर उठा लो, स्टेप थर्ड में किस नंबर को चेंज हो रहा है, कौन सा नंबर चेंज हो रहा है? स्टेप थर्ड में हो रहा है 79 चेंज, किसमें? 98 में। तो 79 98 में चेंज हो गया, राइट। तो क्या हुआ, इन्होंने पहले अपनी पोजीशंस एक्सचेंज की, तो ये आ गया 9, ये आ गया 9 और ये आ गया 7 प्लस 1, तो क्या बन गया नंबर 98, 98। आई होप आपको समझ आ गया है कि इस INPUT-OUTPUT में लॉजिक क्या है। देखिए मेरा ये INPUT-OUTPUT लेने का एक ही मकसद था कि अगर आपको कोई लेवल अप करके INPUT-OUTPUT आ जाता है पीओ के, अ, पेपर में, आई, आई कैन एश्योर यू कि ये Banking एसोसिएट के एग्ज़ाम में तो नहीं आएगा, बट पीओ के एग्ज़ाम में आ सकता है। तो जो पीओ के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो वो इस टाइप के भी INPUT-OUTPUT को ज़रूर प्रैक्टिस कीजिए। ओके, सो अब आप प्लीज़ इस, अ, आप पॉज करके, मैंने आपको लॉजिक बता दिया है इसलिए आप इस इनपुट का आउटपुट बना लीजिए। उसके बाद मैं फटाफट से आपको इसका सोल्यूशन बता देती हूँ, राइट। देख लें इसका, चलिए देखते हैं। देखिए ये हमारा सोल्यूशन आ गया।
मैंने ये टेबल यहाँ पर भी इसे रखा है ताकि आप लोगों को इजी हो जाए देखने में कि कौन सा आ, किसके आई मीन कि कौन सा किसके साथ पेयर बनता है, ठीक है। अब देख लेते हैं। आ, सबसे पहले अब देखिए, बहुत सारे बच्चों ने बोला कि मैम जिस तरह से आप कराते हैं उस तरह से तो आ, हमें बहुत time लग जाएगा करने में, राइट। तो अब इस क्वेश्चन में तो मैं आपको बोलूँगी कि जितना time हर स्टेप में लगेगा उतना ही लगेगा, बट इन जनरल अगर कभी भी मैं आपको वो आगे बता दूंगी, कोई बात नहीं, पहले हम ये वाला क्वेश्चन कर लेते हैं, ठीक है। तो अब देखिए इसमें सबसे पहले हम निकालते हैं, इनपुट से ही आपको निकालना है कि आपका स्टेप वाइज कैसे चलेगा। आपका कैट बनेगा, I am so sorry, cat बनेगा फर्स्ट स्टेप में, ठीक है। कैट के साथ सबसे छोटा नंबर क्या है, ये, इसको भी हमने वन अलॉट कर दिया, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट स्टेप टू के लिए सी के बाद क्या आता है, ई, तो ये अर्थ जो है ये हमारा स्टेप टू में बनेगा। इसी के साथ ट्वेंटी सिक्स ये स्टेप टू में बनेगा, स्टेप टू में बनेगा। ई के बाद क्या आता है, ई के बाद आपका आएगा एम, राइट। तो ई के बाद एम, तो एम को आपने स्टेप थ्री दे दिया और एम के साथ सेवनटीन हो गया, ट्वेंटी सिक्स हो गया। उसके बाद नेक्स्ट छोटा नंबर क्या है, फिफ्टी थ्री, तो स्टेप थ्री में ये दो चीज़ें कन्वर्ट होंगी, ठीक है। ये इजी तरीका है, ये इससे क्या होगा, इससे आपका time सेव होगा, आपको बार बार देखना नहीं पड़ेगा। आपने एक बार इनपुट में देखा, आपने वन टू थ्री फोर फाइव लगा दिया और आपको इजी हो जाएगा स्टेप्स बनाने में, ठीक है। ये मैंने पिछली वीडियोस में इसीलिए नहीं बताया क्योंकि उस time पे मैं आपको बेसिक समझा रही थी। अब क्योंकि आपको MACHINE INPUT-OUTPUT बनाना आ गया है तो I I can really give you some tricks जिससे आपका जल्दी MACHINE INPUT-OUTPUT हो जाए। ओके, सो वन टू थ्री हो गए हैं हमारे स्टेप्स। फोर्थ स्टेप देख लेते हैं। फोर्थ स्टेप में हमारा एम के बाद अब क्या आना चाहिए, एस आना चाहिए कि टी आना चाहिए? ऑफ कोर्स एस आना चाहिए, एस आ गया। और नंबर में क्या आ गया, सॉरी नंबर में आ गया सिक्सटी वन, सिक्सटी वन आ गया, ठीक है, फोर्थ पोजीशन पर। और अब टॉय, अब यही दोनों बच गए हैं तो ये दोनों आ जाएंगे हमारे फिफ्थ पोजीशन पर। ओके, आई होप आपको समझ आ गया हो कि फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ का क्या लॉजिक है। इससे जल्दी हो जाते हैं हमारे स्टेप्स, जल्दी बन जाते हैं, इसलिए मैंने वन टू थ्री फोर फाइव नंबरिंग कर दी है। अब देखिए कितने आसानी से बन जाएंगे ये।
जिसको लगता है कि वो अब है नहीं स्क्रीन पर, तो आप पीछे वाली जो स्क्रीन थी उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि आपको इजी हो जाए बनाने में, ठीक है। तो सबसे पहले आ जाते हैं कैट पर। कैट का बन गया ये जेड एक्स जी जी, ये आप इस टेबल से रेफ़र कर लीजिएगा। और आ, सबसे छोटा नंबर था सेवनटीन, तो सेवनटीन का कैसे बन गया, सेवनटीन का बन गया, एक्सचेंज किया सेवन वन प्लस वन, ठीक है। तो ये बन गया आपका सेवेंटी टू, है ना, ये बन गया सेवेंटी टू, ठीक है। इसी तरह से बाकी कर लिए हमने। अब उसके बाद जब ये हो गया है उसके बाद नेक्स्ट कौन सा हमारा कन्वर्ट होगा, ई, तो ये आ गया ई का कोड। और उसके बाद आ गया हमारा ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स बन गया, सिक्स और टू एक्सचेंज हो गए और टू में प्लस वन हुआ सिक्सटी थ्री, राइट। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आ गया मून, मून का कोड बन गया ये। मैं आपको फिर कहूँगी कि इस टेबल को रेफ़र कर लीजिएगा अगर आपको अभी भी समझ नहीं आया तो। इससे बस आपको पेयर्स ढूंढने हैं और आपको उनको एक्सचेंज करना है। जैसे कि ई का पेयर का बन गया है वी, ओके, तो ठीक है। तो अब देख लीजिए इसके साथ नंबर आ जाएगा सिक्सटी वन, तो सिक्सटी वन एक्सचेंज होकर बन जाएगा सिक्स थर्टी सिक्स, राइट। अब नेक्स्ट आपका क्या आ जाएगा, नेक्स्ट आपका आ जाएगा स्टार, राइट, स्टार आ गया, तो स्टार का ये कोड आ गया और नंबर कौन सा रह गया है, I am sorry, step second में फिफ्टी थ्री था, स्टेप थर्ड में सिक्सटी वन था। सो सॉरी, मैंने लिखवाया हुआ है आपको, आप टेंशन मत लीजिए, वो आप वहाँ से रेफ़र कर लीजिएगा। नहीं, ये देखिए ये सेवनटीन का है, मैं बता देती हूँ इससे पहले कि कन्फ्यूजन बढ़ जाए, मैं बता देती हूँ। ये देखिए ये सेवनटीन का बना था, देखिए। देखिए ये सेवनटीन का बना था, फिर ये किसका बना था, ट्वेंटी सिक्स का, फिर उसके बाद ये किसका बना, सिक्स थर्टी सिक्स किसका बना है, हम्म ये बना है फिफ्टी थ्री का। फिर अब नेक्स्ट नंबर क्या आ जाएगा, sixty one, sixty one exchange होके हो जाएगा और लास्ट में हमारा एटी फाइव फिफ्टी नाइन बन जाएगा, राइट। ये आपका आ गया। I know बहुत मैसअप हो गया हुआ है, तो मैं एक बारी वापस बना देती हूँ। देखिए ये आया आपका 17 का, ये आया 26 का, फिर 53, फिर 61 और 85। तो देखिए ये आपका असेंडिंग ऑर्डर में चल रहा था और ये भी आपका असेंडिंग ऑर्डर में चल रहा था। ठीक है, अब, अब फटाफट से क्वेश्चंस देख लेते हैं। देखिए अब इसका आंसर देखिए, अब इसका आंसर देखिए। Which of the following would last, uh, would be last but, uh, one step? Last but one step का मतलब क्या हुआ कि सेकेंड लास्ट स्टेप। ठीक है, सेकेंड लास्ट स्टेप इनमें से कौन सा है ये? ठीक है, ये हो गया आपका correct answer. Let's move to the next question. Okay, in step 14, uh, sorry, in step 4 of the rearrangement, if this is related to 17, that means step 4 ये रहा, अगर ये और 17 रिलेटेड हैं and, uh, and N L L M and 36 ये भी रिलेटेड हैं, तो which of the following would be related to X G? Okay, so आप देखिए इसमें लॉजिक क्या है कि जो पोजीशन इसकी राइट, आई मीन लेफ्ट से है वही पोजीशन इसकी राइट से है, राइट, यही लॉजिक है इसका। ठीक है, तो जब हम देखेंगे एक्स जी जी को तो इसका, अ, लेफ्ट से क्या पोजीशन है, 1 2 3 4, तो राइट से भी देख लेते हैं 1 2 3 4, तो हमारा आंसर हो जाएगा 72। 72 will be the right answer. Okay, so next move to the next question. देखिए in step 5 which of the following words would be at sixth position to the right of third from the left element. Sixth position to the right of third from the left element. तो देख लेते हैं स्टेप 5, अ, लेफ्ट से देख लेते हैं, लेफ्ट से 1 2 3, थर्ड से थर्ड लेफ्ट, और उसके बाद sixth, just a second, let me read it again. Which of the following words would be at sixth position to the right of third from the, okay, ठीक है, तो इन्होंने बोला कि लेफ्ट से जो थर्ड है, ठीक है, उसकी सिक्स्थ राइट पर क्या है, तो लेफ्ट से थर्ड कौन है, N, N L L M. अब सिक्स्थ राइट पर देखिए, सिक्स्थ, सिक्स्थ राइट पर देखिए इसका कौन हो सकता है, One two three four five six, तो ये आ गया सेवनटीन। और इसका मैंने आपको वैसे भी बताया था कि ये जब आपने निकाल लिया उसके बाद आप सिक्स ऐड कर लीजिए तो आपका सेवनटीन आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो let's move forward to next question. अब देखिए इस क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ है। In step third, which of the following words would be eighth, uh, would be at eighth position from the left? So left क्या हो गया ये स्टेप थर्ड, तो एट्थ देख लेते हैं। One two three four five six seven eight, so again seventy two will be the answer. Okay, step third में एट्थ पोजीशन लेफ्ट से कौन सी होगी, तो seventy two will be the answer, right. Last question देख लेते हैं इस क्वेश्चन का। Which of the following would be the final arrangement? Final arrangement means the last step. Last step क्या होगा, जो भी लास्ट स्टेप हमारा बना हुआ होगा, जैसे यहाँ पर स्टेप फाइव है तो वो, तो देखिए इनमें से कोई है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ऑप्शन ए ही हमारा, अ, इसके साथ फॉलो कर रहा है, so option A will be the correct answer. Okay, so with this I complete machine input output. और I know कि आप लोगों को साइलॉगिज्म के time पे हमेशा एक होमवर्क क्वेश्चन मिलता था जिसे आप लोग बहुत डेडिकेटेडली करते थे, तो मैं आज मशीन INPUT-OUTPUT के लिए भी एक क्वेश्चन आपके लिए लेकर आई हूँ। आप इसे बनाइए और उसके बाद इसका जो भी आपका आंसर आएगा आप लोग, अ, कमेंट कर दीजिएगा, और इसका जो आंसर है, जो इसका सोल्यूशन है, वो आपको TELEGRAM ग्रुप पर मिलेगा। ओके, सो, अ, मैं आज वीडियो डाल रही हूँ, आज से एक, आज से नेक्स्ट डे, दैट मीन्स आज मंडे है, तो ट्यूसडे को मैं TELEGRAM ग्रुप पर डाल दूँगी इसका सोल्यूशन। ओके, तो जिस जिसने भी बनाया होगा तो वहाँ से देख लेना आप लोग। Thank you. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ आप लाइक कर दीजिए, और अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट में बता दीजिए। Okay, thank you.